स्वाध अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रेसिपी अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए हेलो एवरिवान मैं हूँ शेफ दीपु और देशी विदेशी में आप लोगों का स्वागत है पता है मैं क्या कर रहा हूँ मैं यहां पर दूद को उबाल रहा हूँ बिकाज मेरी जो रेसिपी है वो बहुत ही डिलिशेस है बहुत ही अमेजिंग है मेरे दो favorite fruits है summer में मेरा favorite fruit है watermelon और winter में जो मेरा favorite fruit है sita fall इसे custard apple कहेते है ,Guardian custard apple की बांसंदी बनाने वाला हूँ जब बहुत बहुत ही delicious होगी , और 4 ingredients से recipe बनती है , Pac miał तो यहां पर मैंने क्या कि है दूद को उबालने रखा है आदा लीडर दूद को हम रिड्यूस करेंगे एक लीडर दूद यूज कर रहे हो तो इसका आदा करना है यानिके 500 ml तो दूद यहां पर बॉयल हो रहा है तो आप लोगों को एक चीज का ध्यान देना है सीता फल तो यहां पर एक स्पून लूँगा और इस तरीके से निकाल दूँगा इसके सारे बीज तो जब आप यह कर रहे हो आपके चीज का ध्यान देना है दूद के ओपर हमेशा नजर रखने है इसे घुमाते रहना है दूद को हमें जलाना नहीं है अच्छा यह दूद काफी र शक्र शक्र आपको कम दालना है बिकिस requests राप नचरल आप यह त्विद नाफशा होता हैं तो कम दालेंगे जढ़ए ज्यादा नहीं अब शक्र दालने से क्या होता है दूद का कलर भी चेंज हो जाता है अज कर आपको ड्रानला यह स्वाद अप्र नूसार बहुत स्वीट होता है, तो कम दालेंगे, ज्यादा नहीं, अब शक्कर दालने से क्या होता है, दूद का कलर भी चेंज हो जाता है अजा, शक्कर आपको दालना है, स्वाद अनुसर, डिपेंज आपको कितना मीठा पसंद है, यहाँ पर जैसे कि मैं आदा लीटर यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं यूज करने वाला हूँ, तीन सीताफल, अगर आप ज्यादा सीताफल दालना चाहते हो, वो आपकी मर् प्रेसिपी ही, फॉलो करना है, डिपेंज आपको कितना स्वीटनेस पसंद है, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, कि इसे डी सीट कैसा करते है, बस आपको एक चमत लेना है, और इस तरीके से यहाँ पर इसे घुमा देना है, तो यहाँ पर जो भी बीज आपको आपको निकाल देना है, बस अभी लास के थोड़े बोध बीज जो रह गए, वो भी निकाल दिया है, यह जाएगा यहाँ, पीछे से भी जितना पल्प है वो भी निकाल देंगे, डन, अब क्या करेंगे, अब आएंगे दूद की तरफ, यह दिखें, दूद काफी रिडिय अब वनिला एसंस, अब वनिला एसंस से क्या होता है, जो दूद का फ्लेवर वो कम हो जाता है, और जो सीता फल जो मैं इसमें मिलाओंगा, इसका फ्लेवर इनहांस हो जाएंगा, इसे मिक्स कर दूँगा, अब क्या करेंगे, यह जो सीता फल यह मैं इसमें मिला दूँगा अब इसे कर देंगे मिक्स अब आपको पता है क्या करना है गैस आफ कर देना है और इसे थंडा करके एंजॉई करना है ऐसी डिलिशिस रेसिपीस के लिए देखते रहे है देशी विदेशी वित मी शेफ दीपू और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करो रेसिपी पसंद ना है तो दोस्तों यारों के साथ शेर कीजिए और आइविल सी यो अगें